Hello and welcome to V3Cars. क्या आप जानते हैं कि न्यू i20 के प्राइसेस इंट्रोडक्टरी हैं और 31 दिसंबर तक जो कार्स डिलीवर होंगी सिर्फ उनके लिए ही वैलिड हैं। अगर आप न्यू i20 लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने बजट और रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से इस कार का सबसे सूटेबल वेरिएंट चूज कर पाएंगे। i20 के वेरिएंट्स एक्सप्लेन करने से पहले चलिए आपको इसकी सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, जैसे कि इसके प्राइसेस, engine specifications और डायमेंशंस, ताकि आपको एक बेसिक आइडिया हो जाए इस कार के बारे में। सबसे पहले देखते हैं इसके प्राइसेस। लेकिन इससे पहले हमारी लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए V3Cars को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आप हमारी वीडियो टाइमलाइन यूज करके किसी भी सेक्शन पे आगे या पीछे कन्वीनियंटली जा सकते हैं। प्रेजेंट सेक्शन हमेशा व्हाइट सेल से मार्क्ड रहेगा। न्यू i20 के प्राइसेस 6.80 lakh रुपीस से स्टार्ट होते हैं। इसके 1.2 लीटर petrol engine के साथ CVT type automatic transmission भी अवेलेबल है और इसका प्राइस 8.60 lakh रुपीस से स्टार्ट होता है। 1 litre turbo petrol engine with auto clutch manual transmission के प्राइसेस 8.80 lakh रुपीस से स्टार्ट होते हैं और इस इंजन के साथ dual clutch automatic transmission का स्टार्टिंग प्राइस 10.67 lakh रुपीस है। आप अभी टेबल में i20 के सभी पेट्रोल वेरिएंट्स का प्राइस देख सकते हैं। चलिए अब इसके engine specifications देखते हैं। न्यू i20 का 1.2 लीटर normal petrol engine 83 PS की मैक्सिमम पावर और 115 न्यूटन मीटर की पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। i20 के 1.2 लीटर इंजन का आउटपुट फीगो के अलावा इस सेगमेंट की बाकी सभी normal petrol engine powered cars से कंपेरेबल है। इस इंजन को आप 5 स्पीड manual transmission या CVT type automatic transmission के साथ ले सकते हैं। CVT के साथ इस इंजन का टॉर्क आउटपुट तो सेम ही रहता है, लेकिन इसमें आपको 88 PS की मैक्सिमम पावर मिलती है, manual से 5 PS ज़्यादा। i20 में 1 लीटर turbo petrol engine भी आता है जो 120 PS की मैक्सिमम पावर और 172 न्यूटन मीटर की पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। इस सेगमेंट में पोलो में भी turbo petrol engine आता है, बट i20 का इंजन 10 PS ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करता है। i20 में turbo petrol engine auto clutch manual transmission और 7 speed dual clutch automatic transmission के साथ अवेलेबल है। चलिए अब i20 के डायमेंशंस देखते हैं। न्यू i20 B2 segment hatchback है तो इसकी ओवरऑल लेंथ अराउंड 4 मीटर है। इस सेगमेंट में i20 widest car है और इसका व्हील बेस भी बाकी कार्स के कंपैरिजन में बड़ा है। न्यू i20 का बूट फीगो और पोलो से बड़ा है और इसके लोअर वेरिएंट में 15 इंच व्हील्स मिलेंगे विद 185 सेक्शन टायर्स और हायर वेरिएंट्स में 16 इंच व्हील्स मिलेंगे। चलिए अब i20 के वेरिएंट वाइज फीचर्स देखते हैं।
New i20 के बेस Magna वेरिएंट का प्राइस 6.80 lakh रुपीस है। Apart from basic safety features, इस वेरिएंट में projector fog lamps, manual day night IRVM, remote central locking और impact sensing auto door unlock और speed sensing auto door lock जैसे फीचर्स मिलेंगे। i20 के बेस वेरिएंट में मोस्टली सब मस्ट हैव फंक्शनल फीचर्स आ जाते हैं, जैसे electrically adjustable ORVMs, front and rear power windows, fixed front armrest, rear AC vents, cooled glove box, tilt and telescopic steering, front power outlet and rear USB charger. आप अभी टेबल में i20 Magna के सेफ्टी और फंक्शनल फीचर्स देख सकते हैं। इस वेरिएंट में बेसिक ऑडियो सिस्टम आएगा with steering mounted controls, USB and Bluetooth connectivity. As far as style related features are concerned, तो i20 Magna में LED DRLs, body coloured front and rear bumpers and ORVMs और 15 inch steel wheels with full wheel covers भी मिलेंगे। आप इस वेरिएंट के entertainment and style related features अभी टेबल में देख सकते हैं। We would have liked कि अगर इस वेरिएंट में हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट और एडजस्टेबल रियर हेडरेस्ट्स भी आते, but it's still suitably loaded, so you don't have to compromise on any major feature. इसीलिए i20 Magna aggressively priced नहीं है। बजट बायर्स को i20 का Magna वेरिएंट लेना चाहिए या स्पोर्ट पे अपग्रेड करना चाहिए, इसका आंसर हम आपको नेक्स्ट वेरिएंट की डिटेल्स में देंगे। i20 Magna से Sportz वेरिएंट का अपग्रेड 80,000 रुपीस का है। इस वेरिएंट में 1.2 लीटर petrol engine के साथ CVT type automatic transmission का भी ऑप्शन है और इसके लिए आपको 1 lakh रुपीस एक्स्ट्रा स्पेंड करने होंगे। Magna के ऊपर Sportz वेरिएंट के कुछ की एडिशनल सेफ्टी फीचर्स हैं tyre pressure monitoring system, rear parking camera and driver rear view monitor और रियर डिफॉगर। इस वेरिएंट में 8 inch touch screen infotainment system मिलेगा with wireless Apple CarPlay and Android Auto. As far as functional features are concerned, तो इस वेरिएंट के की एड ऑन्स हैं auto headlamps, electrically foldable ORVMs और height adjustable driver seat. Magna से Sportz पे अपग्रेड करने पे i20 पे कुछ स्टाइल रिलेटेड फीचर्स भी ऐड होते हैं, जैसे LED tail lamps, turn indicators on ORVMs, 16 inch styled steel wheels, shark fin antenna और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। Magna से Sportz वेरिएंट के एडिशनल की फीचर्स आप अभी टेबल में देख सकते हैं। हमारे इंटरनल डेटा के अकॉर्डिंग Sportz वेरिएंट में एडेड फीचर्स Magna के ऊपर अपनी इंक्रीमेंटल वैल्यू ऑलमोस्ट जस्टिफाई करते हैं। सो वैल्यू वाइज इस वेरिएंट पे अपग्रेड सेंसिबल है और ऐसे बायर्स जिनके लिए rear parking camera, touch screen infotainment system, height adjustable driver seat और इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल ORVMs जैसे फीचर्स इंपॉर्टेंट हैं, उन्हें ये अपग्रेड ज़रूर करना चाहिए।
Sportz वेरिएंट में CVT के लिए manual के ऊपर वन लाख रुपीस का एडिशनल अमाउंट भी रीजनेबल है, सो आप Sportz ऑटोमेटिक भी ले सकते हैं। Sportz वेरिएंट में ज़्यादा powerful one litre turbo petrol engine भी आता है, जिसके लिए आपको 1.2 lakh रुपीस और स्पेंड करने होंगे। वन लीटर इंजन की एडेड परफॉर्मेंस के साथ साथ इसमें आपको ऑटो क्लच manual transmission की कन्वीनियंस और दो फीचर्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, लेदर अपहोल्स्ट्री और metal pedals to make it look more sporty. Although performance upgrade is more of an emotional decision, but हमारे डेटा के according 1.2 litre engine with manual transmission से 1 litre turbo petrol engine with auto clutch manual transmission का अपग्रेड थोड़ा प्राइसी है by about thirty to forty thousand rupees. We would have really liked अगर Sportz वेरिएंट में ऑटो एसी और एडजस्टेबल रियर हेडरेस्ट्स भी आते हैं। चलिए अब Asta वेरिएंट की डिटेल्स देखते हैं। i20 Sportz से Asta वेरिएंट का अपग्रेड 1.10 lakh रुपीस का है और इस वेरिएंट में भी आप 1.2 लीटर इंजन के साथ CVT type automatic transmission ले सकते हैं for an incremental value of 1 lakh rupees. i20 Turbo में भी Sportz से Asta का अपग्रेड 1.10 lakh रुपीस का ही है। Asta वेरिएंट में आप इस इंजन को dual clutch automatic transmission के साथ भी ले सकते हैं और इसकी इंक्रीमेंटल कॉस्ट 77,000 रुपीस है। क्योंकि Asta DCT का प्राइस 10 lakh रुपीस से ज़्यादा है, जबकि ACMT का 10 lakh रुपीस से कम, सो इनके ऑन रोड प्राइस का डिफरेंस कई स्टेट्स में 1.15 lakh रुपीस तक भी जा सकता है। i20 Sportz से Asta पे अपग्रेड करके आपको LED projector headlamps with cornering lamps और रियर वाइपर जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलेंगे। DCT के साथ इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल और हिल स्टार्ट असिस्ट जैसे फीचर्स भी आएंगे। इस वेरिएंट में आपको बड़ा 10.25 inch touch screen infotainment system मिलेगा with Bose sound system, keyless entry with push button start stop, wireless charger, auto AC और एयर प्योरीफायर इस वेरिएंट के की फंक्शनल फीचर्स हैं। It is worth noting कि एयर प्योरीफायर आपको 1.2 लीटर manual power train के साथ नहीं मिलेगा। इस वेरिएंट से DRLs हेडलैम्प्स में इंटीग्रेटेड होंगे और chrome door handles, 16 inch alloy wheels, ambient lighting और लेदर रैप्ड स्टीयरिंग भी मिलेगा। Asta वेरिएंट के जो फीचर्स Sportz वेरिएंट के ऊपर आते हैं उन्हें आप अभी टेबल में देख सकते हैं। हमारे इंटरनल डेटा के अकॉर्डिंग Asta वेरिएंट में एडेड फीचर्स 1.10 lakh रुपीस का अमाउंट इजीली जस्टिफाई करते हैं, बट इस वेरिएंट में मोस्टली फील गुड फीचर्स ही ऐड होते हैं। अगर आप 1.2 लीटर petrol engine और CVT transmission ले रहे हैं तो इस वेरिएंट को कंसिडर कर सकते हैं। इस इंजन के साथ manual transmission लेने वाले बायर्स Asta वेरिएंट पे अपग्रेड ना करें और Asta optional कंसिडर करें।
One litre turbo petrol engine और ACMT लेने वाले बायर्स को Asta वेरिएंट ले लेना चाहिए because ये Sportz से बेटर वैल्यू ऑफर करता है। We wish इस वेरिएंट में ऑटो डिमिंग IRVM और एडजस्टेबल रियर हेडरेस्ट्स भी आते। अगर आप इस इंजन के साथ DCT लेने का प्लान कर रहे हैं तो Asta optional वेरिएंट लेना कंसिडर करें। चलिए अब देखते हैं टॉप Asta optional वेरिएंट में क्या एक्स्ट्रा आता है। i20 का टॉप Asta optional वेरिएंट सिर्फ 1.2 लीटर इंजन और manual transmission और 1 litre turbo petrol engine with dual clutch automatic transmission के साथ ही मिलेगा। इस वेरिएंट पे अपग्रेड अराउंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का है। Side and curtain airbags, adjustable rear headrests, cruise control और sunroof इस वेरिएंट के एडिशनल फीचर्स हैं। 1.2 लीटर इंजन और manual transmission के साथ इस वेरिएंट में ESC, hill start assist और एयर प्योरीफायर जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। क्लियरली इन फीचर्स के लिए फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट बहुत ही रीजनेबल है। सो, इन दोनों पावर ट्रेन्स में Asta वेरिएंट लेने से बेटर है Asta optional लेना। चलिए अब i20 के सभी वेरिएंट्स को सम अप करते हैं सो that आपके लिए एक डिसीजन लेना ईजी हो जाए। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें सो that आपको हमारी सारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल जाएं। अगर आप i20 लेने का प्लान कर रहे हैं तो we would first suggest कि आप इंजन transmission का कॉम्बिनेशन फाइनलाइज करें। 1.2 लीटर petrol engine performance wise आपको एक्सेप्शनल नहीं लगेगा, but it will be adequate. इसे आप पुरानी i20 petrol जैसी ही परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस इंजन के साथ अगर आप manual transmission ले रहे हैं और एक बेसिक कार लेके सेटिस्फाइड हैं तो आप Magna वेरिएंट ले लें। Magna i20 का बेस वेरिएंट है, but it gets most of the must have features and some more. 1.2 MT power train के साथ Sportz हमारा टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट है because इसमें बेसिक और कुछ मॉडर्न डे फीचर्स का अच्छा बैलेंस है। ऑल्दो बाकी वेरिएंट्स की VFM rank इससे बेटर है, but it's not as bad on value as it appears in the table. Asta optional variant अच्छी वैल्यू ऑफर करता है, तो अगर आप सेफ्टी और फील गुड फीचर्स के लिए बजट एक्सटेंड कर सकते हैं तो इस वेरिएंट पे अपग्रेड करें। 1.2 लीटर इंजन के साथ CVT लेने वाले बायर्स के लिए भी Sportz टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट है। इस केस में Asta पे अपग्रेड value for money है, तो ऐसे बायर्स जो बजट स्ट्रेच कर सकते हैं वो Asta वेरिएंट पे भी अपग्रेड कर सकते हैं। 1 लीटर turbo petrol engine के साथ auto-clutch manual transmission दो वेरिएंट्स में आता है, Sportz एंड Asta. इस केस में हम Asta वेरिएंट रिकमेंड करेंगे because ये वैल्यू वाइज इस इंजन transmission के कॉम्बिनेशन को बेटर जस्टिफाई करता है।
i20 टर्बो में अगर आप dual clutch automatic transmission ले रहे हैं तो आप Asta optional वेरिएंट लें। ये Asta वेरिएंट से ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है and you get important safety features. चलिए अब i20 के कलर ऑप्शंस देखते हैं। न्यू i20 में सिक्स मोनोटोन एक्सटीरियर कलर्स का ऑप्शन है। Silver, grey, copper, dark blue, white and red. Sportz, Asta और Asta optional वेरिएंट्स में red with black roof and white with black roof dual tone colours का भी ऑप्शन है। डुअल टोन एक्सटीरियर के साथ ORVMs ब्लैक होंगे, इंटीरियर में कॉपर की जगह रेड इंसर्ट्स मिलेंगे और अपहोल्स्ट्री पे रेड स्टिचिंग होगी। और इसी के साथ खत्म होता है i20 का वेरिएंट्स एक्सप्लेन्ड वीडियो। हमें उम्मीद है कि इसे देखने के बाद आपके i20 को लेके कुछ डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर आपके i20 से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं या हमारी वीडियोस से रिलेटेड कोई सजेशंस हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching this video.
For more details आप हमारी वेबसाइट w w w dot V three cars dot com पे भी जा सकते हैं या हमें फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो करें। सभी लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं।